आज ही डाउटनेट आप डाउनलोड करें डाउटनेट पर होगा अब आपके सभी Maths, Chemistry, Physics और Biology डाउट्स का सफाया बस अपने Question की Photo खीचो उसे Crop करो और तुरंत वीडियो सिलीशन पाओ Download Now Hello Friend, Question है कि दलजीत ने जावीर को तीन वर्स के लिए 10,800 पर उधार दिये और कवीर को दो वर्स के लिए 7,000 रुपे, 7,500 पर उधार दिये और दोनों से जो व्याज मिला है, 1422 पर मिला है तो वार्सिक व्याज की दर बताए दोनों को सेम दर है लिए अब देखो वार्सिक दर कैसे निकालेंगे SI is equal to पहले पोर माना देख लो SI is equal to क्या होता है P into R into T अपोन में 100 अब उसे ब्याज कितना मिला है बताओ 1422 अब उसे ने कहा है कि जो 10,800 रुपे है न उसे 3 वर्स के लिए दिया और प्लस 2 वर्स के लिए उसे 7,500 और जो R से मैंना उसे मैंने क्या ले लिया कोमन और अपोन में आगया 100 ठीक है क्या आगया अपोन में 100 अब देखो ये 2,0 और 2,0 कोमन लेकि इस 100 को हमने क्या कर दिया कैंसिल कर दिया अब क्या बच्छा ये 1420 is equal to ठीको 75 दूना होता 1,500 कितना होता 1,500 और 108 ती आई कितना हो जाएगा 24 ये हो जाएगा 4 और ये हो जाएगा 10 दूना 30 और 31 32 कितना हो जाएगा ये हो जाएगा हमारा 4 और 7 और 7 4 और 5 और इंटू R आगया ये अब देखो इसे हम cancel out करेंगे तो कितने टाइम्स में cancel होगा ये approximate value आएगी कितनी value आएगी approximate में जाएगी तो जब हम 1422 को divide करेंगे 5,7,4 से तो ये approximate 3% के आसपास value आएगी अब इसमें कुछ गरबर होगे लग रहा है पच्छतर दुना देर सो आट तरे चोवीश और तीन एकम तीन और ये तीन और एक चाप आन्दो साथ और एक चाप ये तो सही है अपोन में सो भी सही है ब्याज इतना मिला तो वार्षिक ब्याज कि दर कितनी आएगी है 2.4 2.5 परसेंटेज अप्रॉक्षिमेट बैलो लेकिन 2.5 तो है नहीं नन अप दर दीज अबावस क्लासिक से टुएल से लेके नीट आई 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 टी जेही मेंस और एडवांस के लेवल तक 10 मिलियन से जादा स्टुडेंट्स का भर होसा आज जी डाउनलोड करें डाउटने टाप या वाच्साप कीजिए अपने डाउट्स 8444 चार्स उपर